हेलो फ्रेंड, मैं हूँ सोनल। Sonals Recipe में आज हम बनाने जा रहे हैं एक स्पेशल और यूनिक महाराष्ट्रियन सब्ज़ी। जी हाँ फ्रेंड, आपको लग रहा होगा ये सेवैया की सब्ज़ी है। बिल्कुल नहीं फ्रेंड, ये सेवैया की सब्ज़ी नहीं है। नहीं तो आप ये भी कहेंगे कि ये नूडल की सब्ज़ी, ये नूडल की भी सब्ज़ी नहीं है। ये है कुरडई की सब्ज़ी। और कुरडई क्या होती है और इसको कैसे बनाया जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगी। और ये सब्ज़ी बहुत यूनिक स्टाइल से मैंने यहाँ पर बनाई है, बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल से। ज़रूर देखिएगा, पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाती है। और कुरडई एक ऐसा पापड़ है जो साल भर के लिए बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह से होता है। तो इसको मैंने तोड़ के भिगोया था तो ये बिल्कुल नूडल की तरह दिख रहा था। तो इसी तरह होती है कुरडई, इसको डीप फ्राई करके खाते, लेकिन इसकी सब्ज़ी भी बनती है। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैंने इसको आधे घंटे के लिए भिगोया था और ये अच्छी तरह भीग चुका है। और देखिए बिल्कुल उबले हुए नूडल की तरह लग रहा है, लग रहा है ना। और इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ लिया है, चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है, हरा धनिया लिया है थोड़ा सा, पाव चम्मच हींग लिया है, आधा चम्मच लिया है जीरा, आधा चम्मच ली है राई, पाव चम्मच लिया है हल्दी पाउडर, नमक लिया है स्वादानुसार। अब एक कढ़ाई गरम करेंगे। सॉरी फ्रेंड, इंग्रेडिएंट में मैंने तेल डालना, तेल बताना भूल गई, तो यहाँ पर दो चम्मच तेल मैंने गरम कर लिया है। इसमें डाला हींग और ज़ीरा। अब इनको अच्छे से फ्राई करना है। इसके बाद जाएगा राई। राई भी अच्छे से तड़तड़ानी यानी चटचटानी चाहिए। ये जब अच्छे से स्प्लिट हो जाएगी तब इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च के टुकड़े। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया डालने से अपने जो, अपना जो तेल है इसको अच्छा फ्लेवर आता है हरे धनिया वाला, तो बहुत अच्छी लगती है सब्ज़ी खाने में। तो इसको हमें एक दो सेकंड के लिए, सॉरी एक दो मिनट के लिए भून लेना है, अच्छे से फ्राई कर लेना है। ऐसा फ्राई करने से मिर्च का जो तीखापन है वो ऑयल में अच्छे से आ जाता है और जब ऑयल सारी सब्ज़ी में फैलता है तो सारी सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा हो जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी मिर्ची अभी फ्राई हो गई है। अभी इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ प्याज। अब प्याज को पूरा ब्राउन होने तक नहीं भुनना है, गोल्डन ब्राउन होने तक ही भुनना है। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे पाव चम्मच और इसको खूब हिलाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। हमें इसको बिल्कुल भी डार्क ब्राउन कलर वाला नहीं बनाना है, हल्का गुलाबी कलर का हो गया प्याज तो उतना ही काफ़ी है इस सब्ज़ी के लिए। और बहुत जल्दी बनती है सब्ज़ी, खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगती है। पीली दाल और चावल के साथ इसको अगर खाओगे साइड डिश करके तो आपको बहुत पसंद आएगी ये। रोटी के साथ भी अच्छी लगती है, बाजरे की रोटी के साथ भी अच्छी लगती है। अब ये देखिए फ्रेंड, आप चाहे तो इसको डोसा के साथ भी खा सकते हैं, उसके साथ भी बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए ये जो प्याज है वो तेल छोड़ना शुरू कर दिया है और इसका कलर भी हल्का सा पिंकिश हो गया है, यानी कि हमारा प्याज अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर पाव चम्मच हल्दी मैं ऐड कर रही हूँ। हल्दी को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, हल्दी लास्ट में ही डालते हैं। अब मैंने बचा हुआ आधा चम्मच नमक भी इधर डाल दिया है। अब मैं सब्ज़ी में कोई नमक नहीं डालूंगी क्योंकि कुरडई में ऑलरेडी नमक होता है और प्याज में मैंने पूरा एक चम्मच नमक डाल दिया है। अब इसको भून लेंगे अच्छे से। ये देखिए हल्दी भी हमारी अच्छे से तेल में घुल मिल गई है। अब इसमें जाएगा नूडल्स। अरे नहीं नहीं नहीं, नूडल्स नहीं, ये तो कुरडई है ना, कुरडई जाएगी, भीगी हुई कुरडई। पानी के साथ नहीं डालना है, पानी निकाल के डालना है। ये देखिए बिल्कुल पोहा की तरह बनती है इसकी सब्ज़ी। आप चाहे तो इसमें कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। पिछली बार मैंने जो सब्ज़ी डाली थी, कोरो लॉकडाउन चल रहा था तब डाली थी, तो वो मराठी में थी, तो सोचा आज हिंदी में बना लूँ, हिंदी साइडर लोगों के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा कुरडई की सब्ज़ी बनकर रेडी है। महाराष्ट्र में इसको कुरडई कांदा कहते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप यूँ इसको चम्मच से भी खा सकते हैं, आपका मन करे तो, नहीं तो रोटी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए एक दो मिनट बाद ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगी है और हमारी सब्ज़ी अच्छे से बनकर रेडी हो गई है। बहुत मस्त कलर आया है इसको और स्ट्रक्चर भी बहुत अच्छे से आया है। अब इसको सर्व करेंगे सर्विंग प्लेट में। ये देखिए गर्मा गर्म भापे निकल रही है, गर्मा गर्म कुरडई प्याज की सब्ज़ी हमारी महाराष्ट्रियन स्टाइल स्टाइल से बिल्कुल बनकर रेडी है। एकदम इंस्टेंट होने वाली सब्ज़ी है। अगर आपको कुरडई बनानी नहीं आती है तो आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। ऑनलाइन ख़रीदने के लिए जो लिंक रहता है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड, ये अक्सर गांव में बनाई जाती है, इसको बहुत मेहनत से बनाया जाता है कुरडई को और ये खाने में उतनी ही स्वादिष्ट रहती है। कुरडई गेहूं से बनती है, कुरडई कैसे बनाते हैं उसका भी वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालने वाली हूँ। लास्ट में डाल देंगे इसको सजाने के लिए हरा धनिया। वाह, का क्या स्ट्रक्चर आया है।
एकदम मस्त सब्ज़ी बनती है खाने में और ये सब्ज़ी स्पेशली मेरी फेवरेट है। मेरा मन चाहे तो मैं रोज़ इसको खा लूँ, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। जब भी सब्ज़ी बनाने के लिए कुछ सामान नहीं रहता है, सब्ज़ी नहीं रहती है तो मैं अक्सर इसको बनाया करती हूँ, क्योंकि प्याज तो घर में रहता ही है और कुरडई भी रहती है तो इसको भिगोती हूँ और करती हूँ इस तरह से। बहुत इंस्टेंट बनकर रेडी हो जाती है। अगर आप जल्दी में है तो तो भी इसको बना सकते हैं, बहुत इंस्टेंट रेसिपी है। तो फ्रेंड ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसी बनी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें और अपने इस Sonals Recipe को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।